हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज है ट्वेंटी सिक्स ऑफ जुलाई 2021 और आज इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे एक ऐसा IPO जो कि इसी ट्रेडिंग वीक पे ही मार्केट के ऊपर ओपन होने जा रहा है, ROLEX RINGS IPO. चलिए इस वीडियो में हम ROLEX RINGS IPO का कंप्लीट डिटेल रिव्यू करेंगे, IPO का डेट, IPO का प्राइस बैंड, आज की डेट पे latest GMP grey market premium कितना चल रहा है, चलिए फटाफट देख लेते हैं क्या आपको अप्लाई करना चाहिए या नहीं। सो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों आपके पास अगर ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो Angel Broking जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है और अकाउंट ओपनिंग फीस बिल्कुल ही जीरो है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक और आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों आज की डेट पे जैसे कि मैं आपको कहा था, प्रॉमिस किया था कि जब भी प्राइस बैंड डिक्लेयर होगा ऑफिशियली तुरंत मैं आपको वीडियो के थ्रू शेयर कर दूंगा। तो दोस्तों ROLEX RINGS IPO जो कि इसी ट्रेडिंग वीक पे मार्केट के ऊपर ओपन होने जा रहा है। चलिए सबसे पहले हम रोलेक्स रिंग ये कंपनी के ऊपर थोड़ा सा डिटेल में एनालाइज करेंगे, कंपनी का बिजनेस मॉडल, कंपनी का क्या, अ, मार्केट कैप्चर है, उसके बाद ये कंपनी का थोड़ा फाइनेंशियल पैरामीटर्स देखेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा जानना आपको इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये IPO से रिलेटेड हर एक जानकारी देंगे एंड लास्ट में दोस्तों grey Market Premium बताएंगे आपको कि कितना प्राइस पे चल रहा है, और उसके साथ साथ लास्ट में मेरा ओपिनियन भी आपके साथ शेयर करूंगा कि आपको इसके अंदर निवेश करना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों चलिए एक एक करके सारे ये पॉइंट को कवर करते हैं। प्लीज़ वीडियो को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों, पूरा अंत तक जरूर देखना। तो रोलेक्स रिंग लिमिटेड कंपनी का नाम है। तो ये IPO दोस्तों परसों मतलब 28 ऑफ जुलाई से ही मार्केट के ऊपर ओपन होने जा रहा है। चलिए अब हम सबसे पहले बात करेंगे कंपनी के ऊपर थोड़ा सा डिटेल। दोस्तों मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ पूरा अंत तक जरूर देखना, हर एक पॉइंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे पहले देखिए कंपनी नया कंपनी नहीं है, लगभग 2003 में ये कंपनी जो कि एस्टेब्लिश्ड हुआ था। कंपनी बेसिकली जो ऑटोमोटिव कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि यहाँ पे देखिए passenger vehicles, wheeler, two wheeler, commercial vehicles या इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का भी, इस पॉइंट के ऊपर ध्यान देना, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मतलब ईवी का भी जो कंपोनेंट्स है वो बनाता है कंपनी, राइट। जैसे कि इस टाइप का जो ये पर्टिकुलर जो सेक्टर में बिलोंग करता है उसमें ऑलरेडी दोस्तों कुछ टाइम पहले ही एक IPO आया था, आपको याद होगा, सोना बीएलडब्ल्यू नाम करके, सोना कॉमस्टार। तो सेम टू सेम सेक्टर में बिलोंग करता है रोलेक्स रिंग ये कंपनी भी। मार्केट में ऑलरेडी भी एक बहुत बड़ा कंपनी लिस्ट भी है जैसे कि मदरसन सुमी। तो चलिए कंपनी का बिजनेस मॉडल, प्रोडक्ट तो हमने देख लिया। उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे कंपनी का कितना अच्छा खासा मार्केट कैप्चर है या नहीं। तो यहाँ पे कंपनी ने बता रहा है कि ये कंपनी का सिर्फ और सिर्फ इंडिया के अंदर ही नहीं, इंडिया के बाहर भी, जैसे कि देखिए सेवनटीन डिफरेंट कंट्रीज़, मतलब इंडिया के बाहर भी टोटल सत्रह देशों के अंदर कंपनी का जो प्रोडक्ट है वो एक्सपोर्ट किया जाता है, जैसे कि France, Italy, Germany, Thailand, check Republic, USA and others. ये सारे बड़े-बड़े देशों के अंदर कंपनी ने अपना जो प्रोडक्ट है उसको एक्सपोर्ट करते हैं। यानी कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है और उसके साथ-साथ कंपनी का जो जो मार्केट कैप्चर वो भी वर्ल्ड वाइड है। दोस्तों अब हम बात करेंगे कंपनी का कुछ स्ट्रेंथ वगैरह। यहाँ पे ये लिखा हुआ है जैसे कि among the leading forging companies India, strong manufacturing capabilities, उसके बाद कॉम्प्रिहेंसिव प्रोडक्ट पोर्टफोलियो, मतलब कंपनी दावा कर रही है कि उनके पास काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे प्रोडक्ट है, वैरायटीज ऑफ प्रोडक्ट है। उसके साथ साथ जियोग्राफिकली डाइवर्सिफाइड रेवेन्यू बेस, मतलब सिर्फ और सिर्फ इंडिया के अंदर से ही कंपनी का रेवेन्यू नहीं आता, पूरा का पूरा ग्लोबली कंपनी का जो मार्केट कैप्चर है वहाँ से रेवेन्यू आता है। Strong and consistent financial performance, यहाँ पे मुझे थोड़ा सा डाउटफुल लगा, तो चलिए नीचे चल के देखते हैं कि कितना स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ पे कंपनी का जो प्रोमोटर्स का नाम है, बहुत सारा प्रोमोटर्स है, यहाँ पे पूरा का पूरा लिखा हुआ है। तो कंपनी का अब हम बात करेंगे फाइनेंशियल पैरामीटर्स यानी बैलेंस शीट के ऊपर, जो कि आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जो लोग IPO में लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करते हैं उनके लिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो देखिए जितने भी नंबर है यहाँ पे सारे मिलियंस पे है, मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बताऊंगा। तो दोस्तों जहाँ पे देखिए फाइनेंशियल ईयर 19 में कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट आया था 59 करोड़ रुपीस के आसपास। ध्यान देना पूरा का पूरा फिगर इन मिलियंस पे है, मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बता रहा हूँ। 59 करोड़ का टोटल नेट प्रॉफिट हुआ था पूरा फाइनेंशियल ईयर मिला के। वही फाइनेंशियल ईयर 20 में हमें हल्का फुल्का गिरावट देखने को मिला, होके हो चुका है बावन करोड़ चौरानबे लाख रुपए के आसपास। उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 21 पे दोस्तों काफ़ी अच्छे तरीके से कंपनी ने बाउंस बैक किया, करीबन छियासी करोड़ रुपए के ऊपर कंपनी ने यहाँ पे टोटल नेट प्रॉफिट जनरेट किया। उसके बाद अगर हम बात करें रेवेन्यू मतलब सेल्स का, टोटल इनकम का, तो आप देख सकते हो कंपनी का फाइनेंशियल ईयर 19 में टोटल इनकम हुआ था करीबन 911 करोड़ के आसपास। वही फाइनेंशियल ईयर 20 में घट गया, 675 करोड़ का हो चुका है। फाइनेंशियल ईयर 21 पे और ज़्यादा घट गया, 619 करोड़ रुपए का हो गया। मतलब सेल्स के अंदर हमें लगातार गिरावट देखने को मिला। प्रॉफिट के अंदर अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो 19 एंड 20 के बीच में हमें गिरावट देखने को मिला एंड 20 से 21 के बीच में हमें तेज़ी देखने को मिला, यानी कम, कंपनी अच्छा खासा बाउंस बैक कर चुका है। यानी कंपनी का जो बैलेंस शीट है वो मुझे थोड़ा सा वॉलेटाइल लगा, मतलब एकदम ये नहीं कि कंसिस्टेंटली ऊपर की तरफ ही बढ़ रहा है, चाहे सेल्स हो चाहे प्रॉफिट हो, थोड़ा सा यहाँ पे वॉलेटाइल है। तो ठीक है, चलिए हम नीचे चल के हम IPO के ऊपर थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। तो दोस्तों ये IPO ओपन होने जा रहा है 28 ऑफ जुलाई 2021, मतलब परसों वेडनेसडे के दिन ये IPO मार्केट के ऊपर ओपन होगा। जनरली तीन दिन का IPO रहता है, 28, 29 और 30। थर्टी ऑफ जुलाई मतलब फ्राइडे शुक्रवार के दिन ये IPO का क्लोजिंग डेट है। IPO में जो भी शेयर एलोकेट किया है सारे यहाँ पे एक book build issue type IPO है और ये IPO में जितने भी शेयर एलोकेट किया है सारे शेयर का जो फेस वैल्यू है दस रुपये पर इक्विटी शेयर। अब देखिए IPO का जो प्राइस बैंड ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसके पहले भी दोस्तों मैं आप इसके ऊपर वीडियो बनाया था तो बट तब उस टाइम पे जो इशू प्राइस वो ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं हुआ था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आठ सौ अस्सी रुपये से नौ सौ रुपये पर शेयर का यहाँ पे फ्लोर प्राइस रखा गया है। बहुत यहाँ पे लोग बोल रहा था कि साढ़े आठ सौ या साढ़े नौ सौ एक्सपर्ट ने बोल रहा था, तो उसके आसपास ही हो चुका है। तो फिलहाल चलिए देखते हैं कि इसके ऊपर कितना प्रीमियम चल रहा है। बट उसके पहले दोस्तों मैं आपको बोलूँगा, अगर प्रीमियम अच्छा खासा चला या कम, ये IPO अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिला है, तो हमेशा मैं आपको बोलूँगा कि अपर प्राइस बैंड पे ही बिडिंग करना, स्पेशली बिगिनर्स यहाँ पे गलती करते हैं। उसके बाद दोस्तों मार्केट लॉट, आप अगर एक लॉट अप्लाई करते हो तो उसके लिए आपको टोटल 16 क्वांटिटी का शेयर ही ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा। यही इसका मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी है, राइट। ये IPO जब मार्केट के ऊपर लिस्ट होगा तो बीएसई और एनएसई दोनों जगह पे लिस्ट होगा। IPO का टोटल साइज है 731 करोड़ का, जिसके अंदर फ्रेश इक्विटी शेयर ऐड किया जा रहा है छप्पन करोड़ का और बाकी 675 करोड़ का ऑफर फॉर सेल के थ्रू कंपनी का जो प्रमोटर है उन्होंने अपना स्टेक सेल करेगा, यानी fresh equity and offer for sale दोनों मिला के 731 करोड़ का IPO. अब IPO से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टाइम टेबल दोस्तों आपके सामने है, जैसे कि IPO ओपन हो रहा है 28 ऑफ जुलाई 2021, तीन दिन का IPO रहेगा, 28, 29 एंड 30, 30 ऑफ जुलाई ये IPO का क्लोजिंग डेट है। IPO में अगर आपने अप्लाई किया तो आपको अलॉटमेंट मिला या नहीं मिला वो आपको पता चलेगा फोर्थ अगस्त के दिन। अगर नहीं मिला IPO में अलॉटमेंट तो फिफ्थ अगस्त की आपका पैसा रिफंड हो जाएगा। अलॉटमेंट अगर आपको मिल गया तो आपका जो शेयर है वो डीमैट अकाउंट में क्रेडिट होगा सिक्स ऑफ अगस्त के दिन। एंड ये IPO का लिस्टिंग डे है नाइन्थ ऑफ अगस्त 2021। उसके बाद दोस्तों रिटेल इन्वेस्टर के लिए कुछ जानकारी सूचना है, जैसे कि कोई भी रिटेल इन्वेस्टर अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो उनको मिनिमम एक लॉट अप्लाई करना ही पड़ेगा। एक लॉट में टोटल 16 क्वांटिटी का शेयर आएगा, यानी आप अगर दो लॉट अप्लाई करते हो तो उस केस में आपको 32 क्वांटिटी का शेयर ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा, यानी 16 के मल्टीपल के हिसाब से। एक लॉट में आपका टोटल पैसा जो ब्लॉक्ड होगा चौदह हज़ार चार सौ रुपये। कोई भी रिटेल इन्वेस्टर मैक्सिमम 13 लॉट ही अप्लाई कर सकते हैं। 13 लॉट में आपको टोटल 208 क्वांटिटी का शेयर ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा। जो पैसा आपका ब्लॉक्ड होगा एक लाख सतासी हज़ार दो सौ रुपये। और जो अच्छी बात है दोस्तों ये IPO में कि रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए टोटल 35% शेयर एलोकेट किया गया है, यानी अलॉटमेंट मिलने चांस जो रिटेल इन्वेस्टर थोड़ा ज़्यादा है। चलिए IPO से रिलेटेड जानकारी मैंने देख लिया, कंपनी का बैलेंस शीट देख लिया, कंपनी का बिजनेस मॉडल, मार्केट कैप्चर अच्छे से देख लिया। चलिए अब हम बात करेंगे एकदम लेटेस्ट GMP मैं आपको अभी दिखाऊंगा। कुछ टाइम पहले जब मैं वीडियो अपलोड किया था तब वो 12 बजे के आसपास GMP अपडेट था, तो ये अपडेट है आप देख सकते हो आज की डेट पे 26 ऑफ जुलाई 2021 7 बजे, मतलब अभी शाम को 7 बजे का लेटेस्ट अपडेट है। grey Market Premium चल रहे हैं साढ़े चार सौ रुपये पर शेयर का प्रीमियम, यानी हम अभी अभी देखा है कि IPO में जो इशू प्राइस रखा गया है नौ सौ रुपये का, जिसके ऊपर प्रीमियम चल रहा है साढ़े चार सौ का, यानी परसेंटेज वाइज दोस्तों फिफ्टी परसेंट की बहुत ही सॉलिड प्रीमियम के साथ ट्रेड कर रहा है ग्रे मार्केट में। और ये प्रीमियम दोस्तों आगे और ज़्यादा बढ़ने का बहुत ज़्यादा चांस है। तो दोस्तों अब जो इंपॉर्टेंट बात आता है कि क्या आपको इसके अंदर निवेश करना चाहिए या नहीं, तो दोस्तों सबसे पहली बात मैं आपको बोलूँगा कि जब बात आता है लॉन्ग टर्म का दोस्तों, तो मेरे ख्याल से ये थोड़ा सा वॉलेटाइल आपको लग सकता है, क्योंकि जो फाइन कंपनी का जो बैलेंस शीट है वो एकदम कंसिस्टेंटली आपको ऊपर की तरफ जाता हुआ नहीं नजर आएगा, चाहे सेल्स हो चाहे प्रॉफिट हो। तो उस केस में मैं आपको बोलूँगा कि लॉन्ग टर्म, बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए इससे अच्छा शेयर आपको मार्केट के ऊपर मिल जाएगा। सोना बी एल डब्ल्यू जो कि कुछ टाइम पहले ही आप मार्केट के ऊपर, अ, यहाँ पे लिस्ट हुआ है, उसके पहले मदरसन सोमी हो गया, बहुत अच्छे अच्छे शेयर है। बट अगर हम बात करें लिस्टिंग गेन का, तो यहाँ पे दोस्तों 50% के आसपास सॉलिड प्रीमियम के साथ ट्रेड कर रहा है ग्रे मार्केट में। यानी आप अगर अप्लाई करते हो और आपको अलॉटमेंट मिलता भी है तो आपको एक अच्छा खासा लिस्टिंग गेन या डिसेंट लिस्टिंग गेन मिनिमम मिल जाएगा। तो इस केस में मैं आपको बोलूँगा आप थोड़ा सा वेट कर जाना, यानी डे वन पे ही फटाफट अप्लाई मत करना और उसके साथ साथ डे टू पे भी अप्लाई मत करना। देख लीजिए पहले सब्सक्रिप्शन कितना चल रहा है, GMP कितना चल रहा है, उसके बाद देख के आप डे थ्री के एंड में ठीक डेढ़ बजे के बाद आप अप्लाई करना, वो आपका सटीक रणनीति हो सकता है। उस टाइम पे मैं एक वीडियो भी पोस्ट कर दूंगा आप लोगों के लिए कि कितना गुना सब्सक्रिप्शन हुआ है। आप बस एक बार सिंपली चेक करके अप्लाई करना। अप्लाई करने में ज़्यादा से ज़्यादा दस पंद्रह मिनट ही लगता है। तो दोस्तों आगे मुझे जितने भी जानकारी मिलेगा मैं फटाफट मैं आपको वीडियो के थ्रू शेयर कर दूंगा। आप बस इस चैनल के साथ जुड़े रहना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना दोस्तों। वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।